पंजाब किंग्स ने राजिस्थान रोयल्स को पांच विकेट से हरा दिया है। पंजाब के लिए सबसे ज्यादा रन कप्तान सैम करण ने बनाए जिनके बल्ले से 41 गैंद में 63 रन की पारी निकली इस दोरान उन्होंने 54 और 3 छक्के भी लगाया। पंजाब किंग्स के लिए इस लक्ष को हासल करपाना आसान नहीं था। पर पंजाब ने 15 ओवरों में 103 रन बना लिये थे। पंजाब को आखरी 5 ओवरों में जीज के लिए 42 रनों की जरूत थी। इस बीच 16 ओवर में यजुवींद्र चेहल ने जिती शर्मा को 22 रन के स्कोर पर आउट कर पंजाब को तगड़ा जटका दिया। 20 ओवर में सैम करण ने 38 गैनवर 50 पूरी की आखर 2 ओवर में टीम को मात्र 15 रन चाहिए थे। करण के अलावा अशुतो शर्मा अभी क्रीज पर डटे थे। 19 ओवर में आवेस खान दो छक्के खावे थे। जिससे पंजाब किंग्स ने 5 विकेट से इस मैच को जीत लिया है। हर्शल पटेल को मिली परपल कैप। राजिस्तान रोयल्स की खिलाफ मैच से पूर्व हर्शल पटेल बार मैचों में 20 विकेट ले चुके थे। अब आरार की खिलाफ मैच में 2 विकेट लेकर वो परपल कैप की देश में सबसे उपर आ दे हैं। उनके नाम अब सीजन में 22 विकेट हैं और उनकी बाद दूसरे स्थान पर मुंबई इंडियन के जस्प्रीत बोमरा है। बोमरा अभी तक IPL 2024 में 20 विकेट चटका चुके हैं। हरसल पटेल के अलावा पंजाब किंग्स के अरशदीप सिंग भी टॉप 5 में हैं जिनके नाम अभी 17 विकेट है। टेवल में टॉप स्पोर्ट की उम्मीद ख़त्म। राजिस्थान रॉइस के अब 13 मैच में 8 जीत के बाद 16 अंख है वही टेवल टॉपर कॉलकाता नाइट राइडर्स के 13 मैच में 9 जीत के बाद 19 संख है। अगर केके आर लीग स्टेज में अपना आखरी मैच हार जाती है तो भी आर आर अप वाइस टेवल के टॉपर नहीं कौन सकती क्योंकि टीम अब केवल 18 अंक तत पहुंच सकती है। कर दो बाद पहुंच सकती है झाल झाल